प्रिष्ट संख्या 118 कला कर्म एक विचित्र उन्माध है इसे विश्वास से सहेजना है संपूनता से पहाडों के धैर्य के समान मौन प्रतीक्षा में अकेले ही संद हैदर रजा सन 1922 बाबरिया गाउं मध्य प्रदेश सम्मान Great of Officer of the Order of the Arts and Letters मृत्यू होगे सन 2016 में रजा ने चित्रकला की शिक्षा नागपूर स्कूल अफ आट वा सर जेजे स्कूल अफ आट मुंबाई से प्राप्ध की भारत में अनेक प्रदर्शनिया आयोजित करने के बाद सन 1950 में वे फ्रांसीसी सरकार की चात्र विट्टी पर फ्रांस गए और अध्ययन किया आधुनिक भारतिये चित्रकला को जिन कलाकारों ने नया और आधुनिक मुहावरा दिया उनमें सैयद हैदर रजा का नाम महत्वपून है रजा सिर्फ एसी वज़े से कला की दुनिया में सम्माने नहीं है बलकि जिन कलाकारों ने आधुनिक भारतिये कला को अंतराश्टे स्तर पर प्रतिष्ठित किया उनमें हुसैन और सूजा के साथ रजा का नाम अगली पंक्ती में आता है इनमें हुसैन सबसे ज़्यादा घुमक कर रहे लेकिन उनका केंदर भारत ही रहा सूजा न्यू यॉर्क चले गए और रजा पेरिस में जाकर बस गए इस तरह रजा की कला में भारतिये और पश्चिमी कला द्रिष्टियों का मेल हुआ लंबे समय तक पश्चिम में रहने और वहां की कला की बारीकियों से प्रभावित होने के बावजूद रजा ठेट रूप से भारतिये कलाकार है बिंदू उनकी कला रचना के केंदर में है उनकी कई कलाकृतियां बिंदू का रूपाकार है प्रिष्ट संख्या 119 यह बिंदू केवल रूपाकार नहीं है, बलकि पारमपरिक भारती चिंतन का केंदर बिंदू भी है यहां यह भी गौर तलब है कि बिंदू की तरफ उनका जुकाओ उनके स्कूली शिक्षक नंदलाल जरिया ने कराया था रजा की कला और व्यक्तित्व में उद्दातता है, उनकी कला में रंगों की व्यापकता और अध्यात्म की गहराई है उनकी कला को भारत और दूसरे देशों में काफी सराहा गया है रुडाल वॉन लेडन, पियरे गोदिबेर, गीती सेन, जौक लासे, मिशेल एमबेर आदिने रजा पर मोनोग्राफ लिखे है यहाँ दिया गया पाठ सैयद हैदर रजा की आत्म कथात्मक पुस्तक आत्मा का ताप का एक अध्याय है इसका अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद मधू भी जोशी ने किया है यहाँ रजा ने चित्रकला के खशेत्र में अपने आरंभिक संघर्षों और सफलताओं के बारे में बताया है एक कलाकार का जीवन संघर्ष और कला संघर्ष उसकी सरजनात्मक बेचैनी अपनी रचना में सरवस्त जोख देने का उनका जुनून ये सारी चीजें इसमें बहुत ही रोचक वा सहज शैली में उभर कर आई है